हेलो बच्चों, स्वागत है आपका DGS CLASSES में। आज का टॉपिक Ionization enthalpy। भाई दोस्तों, अभी तक एटॉमिक रेडियस हो चुका, इलेक्ट्रॉन गेन enthalpy हो चुका, आज का टॉपिक Ionization enthalpy। चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, हमें यह पता है कि सोडियम बाबू एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देते हैं। अरे भाई, बिना कुछ किए ही लूज कर देते हैं, कुछ ना कुछ तो लेते होंगे ना यार। एक इलेक्ट्रॉन लूज कर रहे हैं तभी उन पे एक पॉजिटिव चार्ज आता है। ये हमें सबको पता है कि सोडियम पे 11 इलेक्ट्रॉन 11 प्रोटॉन होते हैं। एक इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया तो एक पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। लेकिन लूज किया क्यों, है ना? अब देखो एक एग्जांपल लेते हैं। मान लो तुमने अपने एक दोस्त को 500 रुपए दिए, वापस नहीं कर रहा वो। अब तुम्हें उससे लड़ना होगा, तुम्हें उसे गुस्सा दिखाना होगा, मेरे 500 रुपए वापस दे भाई। ये जो तुम गुस्सा लगा रहे हो, ये जो तुम एनर्जी लगा रहे हो, उससे 500 रुपए लेने के लिए, ये उस बंदे की आयनाइजेशन एनर्जी है। किसी भी एटम से एक इलेक्ट्रॉन लेने के लिए जितनी एनर्जी उसको देनी पड़ेगी वो आयनाइजेशन एनर्जी है। ठीक है बच्चों, अब देखो जब उसको आप गुस्सा करोगे, उससे लड़ोगे, तो आप ऐसे टाइम पे लड़ोगे जहां वो सबसे अकेला कमजोर हो। वैसे ही एक एटम से जब इलेक्ट्रॉन निकालना हो तो उस टाइम पे निकालोगे जब वो कमजोर अकेला हो, यानी गैशियस स्टेट में हो और आइसोलेटेड हो। तो ionization enthalpy is the energy required, note करो, to remove an electron from an atom in its isolated gaseous state. वो एनर्जी जो हमें लगानी पड़ेगी एक एटम से इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए, उसकी आइसोलेटेड गैशियस स्टेट, ये आपको ध्यान रखना है। अब बच्चों, आयनाइजेशन enthalpy की प्रॉपर डेफिनेशन ये हो गई। क्या हुई फर्स्ट आयनाइजेशन enthalpy, क्या हुई सेकंड आयनाइजेशन। अब भाई देखो, सोडियम बाबू से हमने एक इलेक्ट्रॉन निकाला, तो जितनी एनर्जी हमें यहां देनी पड़ी वो हमारी फर्स्ट आयनाइजेशन enthalpy हो गई। सेकंड होगी अगर मैं Na plus से इलेक्ट्रॉन निकालने जाऊं, this is going to be my second ionization enthalpy. But भाई ये तो बहुत मुश्किल हो जाएगा क्योंकि Na plus जो है अब वो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन में आ चुका है, और अगर वो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन नियॉन से मिल गया ना, अगर वो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन हो गया, now it is pretty difficult for us कि अब ये आसानी से छोड़े। तो ये एक बात तय है कि आयनाइजेशन enthalpy 2 इस केस में, सोडियम के केस में 1 से ज्यादा हो गई। यही बात अगर हम मैग्नीशियम पे लगाने की कोशिश करें, मैग्नीशियम बाबू से पहला इलेक्ट्रॉन लें, अब मैग्नीशियम प्लस से अगर मैग्नीशियम प्लस टू पे जाना है, एनर्जी तब भी देनी पड़ेगी। बट अगर हम देखें जिस तरह सोडियम के अंदर वन के बाद टू में एक जबरदस्त जंप आया, क्या मैग्नीशियम में वैसा आएगा? क्या एकदम से बढ़ेगी? भाई वो तो दूसरा लूज करेगा ना नोबल गैस पे जाने के लिए। तो एक्चुअली सोडियम की जो सेकंड थी वो फर्स्ट से एकदम से ज्यादा हुई। क्या इस केस में ऐसा है? ऑब्वियसली नहीं, क्योंकि वो तो चाह रहा था ना बेटा। बच्चों यही एक प्रॉपर सी बात है, यही कॉन्सेप्ट है। मैग्नीशियम अब, लेकिन अब थर्ड पे आओगे तो मैग्नीशियम भी नोबल गैस पे आ गया, उसको भी बहुत ज़्यादा एनर्जी एक गैप होगा सेकंड और थर्ड में। तो ये आयनाइजेशन enthalpy हुई बच्चों, ठीक है। तो आयनाइजेशन enthalpy को समझना है तो कुछ नहीं, एक एटम से इलेक्ट्रॉन निकालना है, जितनी एनर्जी उसको निकालने में देनी पड़ेगी वो आयनाइजेशन enthalpy हो गई। अब एक चीज सोचो, किन फैक्टर्स पे ये डिपेंड करेगी, तभी इसकी वेरिएशन पे आएंगे। फैक्टर्स अफेक्टिंग, और ये हमेशा सिस्टम को देनी पड़ रही है तो हमेशा प्लस रहेगी। याद है आयनाइजेशन enthalpy से पहले हमने बात करी इलेक्ट्रॉन गेन enthalpy, वहां मैंने बोला कि जो फर्स्ट इलेक्ट्रॉन गेन enthalpy की बात करते हो, पहला इलेक्ट्रॉन जब वो गेन करना चाहता है एटम, जब वो गेन करना चाहता है एटम तो एनर्जी लूज करता है। याद है एनर्जी रिलीज थी, वो भी किस केस में? नॉन मेटल के केस में। याद आ रहा है? आयनाइजेशन enthalpy पॉजिटिव रहेगी क्योंकि ये सिस्टम को देनी पड़ेगी इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए उससे। फैक्टर्स अफेक्टिंग क्या हो सकते हैं? देखो बड़ी ऑब्वियस सी बात है, इलेक्ट्रॉन जितना न्यूक्लियस के पास है उतना टाइटली बाउंडेड है, उतना उसको निकालना मुश्किल है। ठीक है मेरे बच्चे, देखो एक बात सोचो, अभी एटॉमिक स्ट्रक्चर के अंदर मैं समझा रहा था, आपने मेरा बोर के सारे डेरिवेशन भी देखे होंगे, और मैंने कहा था इलेक्ट्रॉन जब न्यूक्लियस की तरफ चलता है, तरफ चलता है तो एनर्जी कम, बाहर जाता है तो एनर्जी ज़्यादा। तो अगर आप उसको एनर्जी दे रहे हैं तो वो क्वांटम ऑफ एनर्जी गेन करता जा रहा है और न्यूक्लियस से दूर होता जा रहा है। तो अगर न्यूक्लियस से पहले ही दूर है, एटॉमिक साइज बड़ा है, तो उसको निकालना आसान है, है ना। तो इसका मतलब ionization energy is inversely proportional to atomic size. देखो ना यार बेटा, बड़ी ऑब्वियस सी बात है, आप जितना अपने पापा के साथ हैं, पेरेंट्स के साथ हैं, उतना आप टाइटली बाउंड हैं, उतना आपको रिएक्ट कराना मुश्किल है, उतना आपको घर से दूर करना मुश्किल है। जितना आप दूर चले गए, हॉस्टल चले गए, यारी दोस्ती में ज़्यादा उलझ गए, वहाँ आप गलत चीज़ों में जा सकते हो। अब आप दूर हो गए, आपकी एनर्जी एकदम से हाई हो गई, आप you can react with anyone. Atomic size as we move down the group, ध्यान से देखिए, as we move down the group in our periodic table क्या होता है? नंबर ऑफ शेल्स बढ़ती हैं, नंबर ऑफ शेल्स ऐड होती जाती हैं तो उससे साइज बढ़ता है, साइज बढ़ता है तो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से दूर होता जाता है, दूर होता जाता है तो उसको निकालना आसान होता जाता है। तो अगर हम देखें जैसे लिथियम से चले फर्स्ट ग्रुप में, है ना, तो साइज हमारा ऐसे बढ़ रहा है, ये मेरा size as you move down the group size बढ़ रहा है, तो साइज बढ़ रहा है तो आयनाइजेशन enthalpy कम हो जाएगी। As the size increases from top to bottom, ionization enthalpy decreases. Now left to right क्या होगा बच्चों? साइज कम हो रहा है बिकॉज नंबर ऑफ शेल्स तो नहीं बढ़ रही है, एटॉमिक रेडियस में बताया था मैंने, नंबर ऑफ शेल्स नहीं बढ़ रही, बट पॉजिटिव चार्ज न्यूक्लियस में बढ़ रहा है, नेगेटिव चार्ज उसी शेल के अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ रहे हैं, बिकॉज आप लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं तो एटॉमिक नंबर तो बढ़ रहा है, बड़ी लाजमी सी बात है। तो लेफ्ट टू राइट अगर मैं जा रहा हूं तो एटॉमिक साइज कम हो रहा है, न्यूक्लियस के पास आ रहा है, निकालना मुश्किल हो रहा है, आयनाइजेशन एनर्जी बढ़ रही है, टॉप टू बॉटम कम हो रही है, लेफ्ट टू राइट बढ़ रही है। लेकिन अगर हम इस तरह चलें तो पहले ग्रुप में लिथियम, दूसरे में बेरिलियम, तीसरे में बोरोन। अगर इनकी देखें, अब यहाँ एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट देखना, पहले आपने साइज से देखा, अब यहाँ से एक चीज़ और मैं आपको समझा रहा हूँ, सेकंड पॉइंट। यहाँ बच्चों एक्सपेक्टेड था कि आयनाइजेशन enthalpy ऐसे बढ़ती, ये एक्सपेक्टेड था, बट जो एक्चुअल हुआ वो कुछ अलग हो गया। सर ऐसा कैसे? कायदे से बोरोन की ज़्यादा होनी चाहिए थी। तब हमें देखना पड़ा कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अगर मैं बेरिलियम का बनाता हूं four one S two two S two, और बोरोन का बनाता हूं five one S two two S two two P one, बच्चों देखो, हम जानते हैं जो कंप्लीटली फिल्ड स्टेटस होता है वो बेटर होता है। ये कंप्लीटली फिल्ड स्टेटस है, है ना। ज़्यादा जानकारी के लिए एटॉमिक स्ट्रक्चर का मेरा वीडियो आप देख सकते हैं। ये कंप्लीटली फिल्ड है, ये नहीं है। तो बेरिलियम से कंप्लीटली फिल्ड स्टेट जो है, ऑर्बिटल आप देख रहे हैं पूरे भरे हुए हैं, उसकी वजह से इसकी आयनाइजेशन enthalpy बेटर हो जाती है रादर देन बोरोन। यही सेम किस्सा हम देखते हैं कि अब आगे बढ़ें तो नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, इन दोनों में ज़्यादा किसकी होनी चाहिए? लेफ्ट टू राइट के हिसाब से चलें तो इसकी होनी चाहिए थी, ये एक्सपेक्टेड था, बट एक्चुअल किसकी है? ऐसा क्यों? नाइट्रोजन से इलेक्ट्रॉन निकालना ज़्यादा कठिन क्यों? अरे बड़ा आसान, नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लो, सेवन है बच्चों, one S two, two S two, two P three, डब्बे बना लो इसके, डब्बे वाला स्ट्रक्चर बनाओ, ये लो बना लिया जी। ऑक्सीजन का बना लो बेटा eight, one S two, two S two, two P four, one S two, two S two, two P four, ये हाफ फिल्ड हो गया, ज़्यादा स्टेबल हो गया। सो नाइट्रोजन का हाफ फिल्ड हो गया, ज़्यादा स्टेबल हो गया, इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल हो गया, तो ये अफेक्टिंग फैक्टर में आ गया। इसके बाद देखो जी, थर्ड फैक्टर आपने देखना है बेटा, एक चीज होती है देखो, इसको बोलते हैं स्क्रीनिंग इफेक्ट। जो इनर शेल्स हैं, यानी ये रहा मेरा न्यूक्लियस, जो ये अंदर वाली शेल है, ये आउटर वाली शेल में प्रेजेंट इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस के अट्रैक्शन से बचाएँगी, और बचाएँगी तो इसका निकलना आसान हो जाएगा, निकलना आसान हो जाएगा, आयनाइजेशन enthalpy कम हो जाएगी। इसी को बोलते हैं स्क्रीनिंग इफेक्ट और shielding effect. So what you can say, the inner shell protects the outer shell from the nucleus attraction. This is known as screening और शील्डिंग इफेक्ट। सो अगर ये भी ज़्यादा है तो भी कम है आयनाइजेशन enthalpy, क्योंकि उतना ही निकलना आसान हो जाएगा बच्चा इलेक्ट्रॉन का, है ना। तो इसका मतलब सर जितना पॉजिटिव यहाँ तक पहुंचेगा उतना ही आयनाइजेशन enthalpy ज़्यादा होगी। हाँ मेरे बच्चे, तो अगर न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा है तो आयनाइजेशन enthalpy भी ज़्यादा है। और इसी से हमारा नेक्स्ट लेक्चर जो आने वाला है, जो आ रहा है इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, हम पढ़ाएँगे आपको, उसमें स्लेटर रूल्स बताएँगे। चैनल सब्सक्राइब कर लो, शेयर कर लो, लाइक कर लो। और इन वीडियोस का 11th का बैच, अगर आप 11th के बच्चे हैं तो SANKALP BATCH है, अगर 12th में हैं तो LAKSHYA BATCH है, और अगर आप जेई की तैयारी कर रहे हैं तो SANGHARSH BATCH है। चलिए बच्चों, thanks a lot. I am DR. GAURAV SHARMA, मैं आपके पूरे ये सेशन ले रहा हूँ और आपको समझा रहा हूँ। अगर आप इंग्लिश में देखना चाहते हैं तो DGS CLASSES ENGLISH इस संडे से आपके पास आ रहा है, ठीक है। कुछ वीडियो आपने देखे होंगे इस चैनल पे भी इंग्लिश में है, तो उसमें भी आपके आएँगे। थैंक यू बच्चों।